आज ही Doubtnut ऐप डाउनलोड करें। Doubtnut पर होगा अब आपके सभी मैथ्स, केमिस्ट्री, फिजिक्स और बायोलॉजी डाउट्स का सफाया। बस अपने क्वेश्चन की फोटो खींचो, उसे क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सोल्यूशन पाओ। Download now.
इस क्वेश्चन में हमसे पूछा है कि the given figure is associated with the head region of cockroach and identify A to F. यानी जो डायग्राम गिवन है ये क्या डिपिक्ट कर रहा है? cockroach का हेड रीजन, और हमें आइडेंटिफाई करना है ए टू F. जो ए टू F लेबलिंग्स हैं हमें उनको आइडेंटिफाई करना है। ठीक है, तो जो ए है वो हम देख सकते हैं कुछ यहाँ पर प्रेजेंट है। ठीक है, और हमें पता है कि cockroach के हेड में कंपाउंड आइज, जो कि हमारा बी वाला पार्ट है, क्योंकि कंपाउंड आइज जो है वो इजीली विजिबल है, कंपाउंड आइज के नीचे क्या प्रेजेंट हो, होते हैं? ऑसिलाई। यानी जो हमारा यहाँ पर ए स्ट्रक्चर है वो क्या हो गया? ऑसिलाई। ठीक है, और अगर हम सिंगुलर की बात करें तो इसका सिंगुलर फॉर्म क्या होगा? ऑसिलस। तो ए यहाँ पर क्या है? ऑसिलस। ठीक है, बी जिसकी हमने अभी अभी बात की, जो कि क्लियरली विजिबल है यहाँ पर, बी क्या है? कंपाउंड आई। बी है कंपाउंड आई। ठीक है, नेक्स्ट सी देखते हैं। जो सी स्ट्रक्चर है वो हम देख सकते हैं ये वाला पार्ट है। ठीक है, और हमें पता है cockroach के अंदर यहाँ पर क्या प्रेजेंट होते हैं? मैंडिबल्स। मैंडिबल्स प्रेजेंट होते हैं, जो कि किस में हेल्पफुल होते हैं? फूड की क्रशिंग में, फूड की क्रशिंग में। ठीक है, तो जो सी पोर्शन है वो क्या है? मैंडिबल्स। ठीक है, नेक्स्ट चलते हैं। नेक्स्ट जो है डी, जो कि हम देख सकते हैं कि सी के बाद आ रहे हैं, और हम देख सकते हैं कि सी के बाद यानी मैंडिबल्स के बाद कौन आते हैं? मैक्सिला, यानी जो मैक्सिला माउथ पार्ट है वो आते हैं मैंडिबल्स के बाद। और मैक्सिला जो होते हैं वो किस में यूजफुल होते हैं? फूड को होल्ड करने के लिए। ठीक है, तो डी हमने देखा, डी क्या हो गया हमारा? मैक्सिला। ओके, नेक्स्ट चलते हैं। नेक्स्ट ई जो है, ई हम देख सकते हैं यहाँ पर है, और हमें पता है cockroach के माउथ पार्ट्स में यहाँ पर क्या चीज़ प्रेजेंट होती है? लैब्रम, यानी अपर लिप। तो ई क्या है? लैब्रम, और लैब्रम क्या होता है cockroach का? अपर लिप। ठीक है, तो ई हमारा क्या हो गया? लैब्रम। नेक्स्ट चलते हैं। नेक्स्ट हम देखें तो जो F वाला पार्ट है वो ये वाला पार्ट है, यानी सबसे लोवेस्ट वाला पार्ट है। और हमें पता है cockroach के माउथ पार्ट्स में यानी हेड रीजन में सबसे लोवेस्ट वाला पार्ट कौन सा होता है? लेबियम, जो कि क्या होता है cockroach का? लोअर लिप। क्या होता है? Lower lip.
ठीक है, तो हमने देखा कि जो हमारा ए था वो था ऑसिलस, ठीक है, जो हमारा बी था वो था कंपाउंड आई, और जो सी था वो था मैंडिबल्स, जो डी था वो था मैक्सिला, और जो ई था वो था लैब्रम, और फाइनली जो F था वो क्या था, लेबियम। ठीक है, तो अगर हम ये जो हमारी लेबलिंग्स लिखी है हमने, अगर हम ऑप्शंस में से मैच करें तो हमारा कौन सा ऑप्शन करेक्ट होगा देखते हैं। ऑप्शन ए कह रहा है कि ए ऑसिलस है, करेक्ट है, बी कंपाउंड आई है, करेक्ट है, लेकिन सी जो है वो मैक्सिला है जो कि इनकरेक्ट है। तो ये ऑप्शन हमारा क्या हो गया, इनकरेक्ट, क्योंकि हमने यहाँ लिखा है कि जो सी है वो क्या है, मैंडिबल्स। ठीक है, तो ये ऑप्शन क्या हो गया, गलत। नेक्स्ट ऑप्शन में भी गिवन है कि फर्स्ट ए है ऑसिलस जो कि करेक्ट है, बी है कंपाउंड आई जो कि करेक्ट है, सी है मैंडिबल जो कि करेक्ट है, जो डी है मैक्सिला वो भी करेक्ट है, ई जो है वो है लेबियम जो कि इनकरेक्ट है, क्योंकि हमने देखा कि जो ई है वो क्या है, लैब्रम यानी अपर लिप, तो ये भी ऑप्शन हमारा गलत हो गया। नेक्स्ट ऑप्शन है हमारा A ocellus, B compound eye, C mandible, D maxilla, E lab, E labrum और F जो है वो लेबियम। ये ऑप्शन करेक्ट है क्योंकि ये ऑप्शन मैच कर रहा है हमारी रिटर्न लेबलिंग से। ठीक है, तो ऑप्शन सी जो है वो हमारा आंसर हो गया। जो लास्ट ऑप्शन है that is a जो है वो कंपाउंड आई है, वो तो गलत होता है क्योंकि ए जो है वो क्या है, ऑसिलस, ना कि कंपाउंड आई। तो हमारा आंसर क्या होता है यहाँ पर, option C that is A is ocellus, A क्या है, ऑसिलस है। ठीक है, बी क्या है, कंपाउंड आई है, बी कंपाउंड आई है यानी ये वाला पार्ट। सी जो है वो मैंडिबल है, सी मैंडिबल है, डी मैक्सिला है, डी मैक्सिला है, ई लैब्रम है, ई जो है वो लैब्रम है, और फाइनली जो F है वो लेबियम है यानी लोअर लिप है, F जो है वो लेबियम है। तो जो ऑप्शन सी है वो हमारा आंसर है।
क्लास सिक्स से ट्वेल्थ से लेके NEET, I I T, JEE mains और एडवांस के लेवल तक दस मिलियन से ज़्यादा स्टूडेंट्स का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut ऐप या व्हाट्सएप कीजिए अपने डाउट्स आठ चार सौ चार सौ चार सौ पर।